मद्यप्रदेश में सरकारी तबादलों पर लगा प्रतिबंद एक एप्रिल से एक महिने के लिए हटनी जा रहा है ये तबादले नई तबादला नीती 2021 के तहत होंगे जो तयार हो चुकी है और अगले कुछ दिन में काबिनेट के सामने आएगी नीती में दो एहम बदलाव किये गए हैं पहला जिन अधिकारियों शिक्षकों और करमचारियों के ट्रांसफर मार्च 2020 से मार्च 2021 के बीच हुए हैं जिले के प्रभारी मंत्री दोबारा उनके तबादले सीधे नहीं कर पाएंगे ऐसा मामला सामने आने पर ट्रांसफर की फाइल मंजूरी करने के लिए CM Coordination तक जाएगी मुक्यमंत्री की स्विक्रती के बाद ही उनका तबादला होगा दूसरा बदलाव किसी भी क्लास वन ऑफिसर का तबादला अगर जानभूच कर किया जाता है तो वह उसकी शिकायत मुक्य सचीव से लेकर मुक्यमंत्री तक कर सकेगा उसका निराकरण होगा वही अखिल भारतिय सेवा के अधिकारियों पर ये नीती लागू नहीं होगी तो आज मुक्यमंत्री नई नीती पर चर्चा कर सकते हैं और नई तबादला नीती में बड़े बदलाव देखने को मिलेगे